अस्सलाम वालेकुम everyone, Dr Yaseen here, founder of Students Nexus by SMY. अच्छा, Shaheed Zulfiqar Ali Bhutto Medical University के जितने भी एम कैट एस्पायरेंट्स हैं जो कि re-conduct के लिए तैयार हैं, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन की है, तकरीबन सत्रह हज़ार पाँच सौ सतानवे के लगभग एस्पायरेंट्स ने दोबारा रजिस्ट्रेशन की है। तो अभी एवरीवन इज़ आस्किंग मी कि सर एम कैट re-conduct date क्या होगा। कुछ लोग कह रहे हैं फर्स्ट दिसंबर, कुछ कह रहे हैं ट्वेंटी फोर नवंबर, कुछ कह रहे हैं एट दिसंबर। लेकिन अब on the other side twenty fourth नवंबर को uh, इमरान खान साहब ने, जो बानी पीटीआई हैं, उन्होंने प्रोटेस्ट कॉल दी है and and they have said कि हम अनएंडिंग प्रोटेस्ट करेंगे जब तक हमारे मुतालबात माने नहीं जाते। तो जिस तरह लास्ट टाइम हुआ कि उनके प्रोटेस्ट के दौरान Islamabad वाज टोटली क्लोज्ड, लेकिन उसके बरक्स हमें एक न्यूज़ आज तीन बजे मिली है जो कि A R Y news channel पर बाकायदा ये न्यूज़ चलाई गई है। I have all the proof before you people. उसमें ये बताया गया है कि डेट कब होगा, re-conduct का डेट कब होगा। लेकिन उससे पहले अगर आप ये चेक कर ले कि एम कैट रजिस्ट्रेशन में उम्मीदवारान की तादाद में नुमाया कमी है, वो इस वजह से है क्योंकि टोटल जो फर्स्ट टाइम जिन्होंने एम कैट दिया उसमें से आधे से ज़्यादा लोग जो हैं वो ओवरसीज़ थे, मतलब वो they went out of Pakistan या वो अपने डिफरेंट प्रोविंसेस में आ गए हैं and they can not afford going second time towards Islamabad. उसमें गुज़िश्ता एम कैट में रजिस्टर्ड तिरपन हज़ार एक सौ पाँच तलबा टेस्ट नहीं दे रहे हैं, सिर्फ यानी सत्रह हज़ार के लगभग कुछ लोग हैं जो कि टेस्ट देंगे। Islamabad High Court ने एम कैट का असर नो इनकाद का हुक्म दे दिया था। अगर आपको याद हो कि ट्वेंटी सेकेंड सितंबर को जो आपका एम कैट हुआ था Islamabad का, उसमें कुछ इरेगुलरिटीज़ वर फाउंड जिसकी बेसिस पे देन केस हुआ था। मतलब you people did protest, उसमें Students Nexus by SMY also promoted your cause. उसके बाद प्रोटेस्ट के बाद केसेस हुए, आई थिंक सो सेकंड या थर्ड हियरिंग में you got a reconduct. और re-conduct इस तरह हुआ कि आप लोग फर्स्ट एम कैट के भी मार्क्स यूज़ कर सकते हैं और सेकंड के भी मार्क्स यूज़ करते हैं। मतलब in simple way it is just like improvement of your MCAT. तो जो आज हमें न्यूज़ मिली है ए आर वाई न्यूज़ की तरफ से दो बावन पी एम आज थर्सडे की ये न्यूज़ है, उसमें ये कहा गया है कि Islamabad में एम कैट टेस्ट का दोबारा इनकाद चौबीस नवंबर का होगा। ये sources have told ARY News. तो अगर सोर्सेज ने ए आर वाई न्यूज़ को ये बात बताई है, दिस मीन्स कि there are high chances of MCAT to be reconducted to be reconducted on 24th November. Still ये टेंटेटिव डेट है, फाइनल डेट नहीं है, क्योंकि फाइनल डेट Shaheed Zulfiqar Ali Bhutto Medical University खुद अनाउंस करेगी या पीएमडीसी अनाउंस करेगी।
इसके साथ साथ सिंध में भी IBA MCAT reconduct कर रही है, I mean IBA Sukkur MCAT reconduct कर रही है, जिसका प्रपोज्ड डेट इज़ फर्स्ट दिसंबर। कुछ हलकों का ये कहना है कि एम कैट रिकंडक्ट चाहे Islamabad का हो या सिंध का हो, ऑन सेम डेट होना चाहिए, दैट इज़ फर्स्ट दिसंबर। लेकिन लेट्स सी के पीटीआई का ये जो एहतजाज है वो किस हद तक होता है, उसकी लिमिटेशंस क्या होती है, या ये क्या इस एहतजाज में भी पूरा पूरा Islamabad बंद होगा या नहीं, या कुछ मखसूस इलाकों तक उनका एहतजाज लिमिटेड रहेगा। एक और बात आपको बताता चलूँ कि इस साल यानी इस एम कैट रिकंडक्ट में अभी तक फ़िल वक्त सत्रह हज़ार पाँच सौ सतानवे एस्पायरेंट्स ने री रजिस्ट्रेशन की है, यानी उन्होंने दोबारा अपनी रजिस्ट्रेशन की है for MCAT reconduct. Follow Students Nexus by SMY WhatsApp channel for more, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा। Uh, इसके अलावा आपके जो भी क्वेश्चंस हो you can ask in our comment section. Stay tuned, stay blessed.